कोई नोटिस नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई कोई कार्रवाई नहीं, कुछ नहीं। आए अंधाधुंध अपने आप तोड़ना शुरू कर दिया। लोगों के सामान दबे हुए हैं घर में।
हमने कुछ भी नहीं निकाला, हमारे बच्चों के डॉक्यूमेंट्स सब कुछ हमारा इसी मकान में दबा हुआ है।
अपने आप आए और तोड़ ताड़ के चल गए। जो मना करे उसको मार पीट करके घर में बंद कर, बच्चों को, औरतों को, सबको मार करके घर में बंद करे।
आदाब, नमस्कार, आप देख रहे हैं News Mx TV और मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी। इस वक्त मैं उसी जगह मौजूद हूँ जहाँ पर अभी दिल्ली के खड़गपुर में, खड़गपुर गांव में डेमोलेशन किया गया। बगैर नोटिस के यहाँ पर आकर के जो है डीडीए के ज़रिए मकान तोड़ दिए गए। यहाँ लोगों को कोई नोटिस नहीं दिखाया गया। जबरन तरीके से इलाके को पूरा पुलिस छावनी में बदल दिया गया। किस, क्या पूरा मामला है यहाँ का, किस तरीके से यहाँ लोग रह रहे हैं, क्यों यहाँ मकान तोड़े गए हैं, ये सब कुछ जानने की कोशिश करूँगा मैं। यहाँ जो स्थानीय लोग हैं उनकी क्या परेशानियाँ हैं और वो क्या इस वक्त परेशानियाँ झेल रहे हैं, सब तक पहुँचाने की आपको कोशिश करूँगा मैं। क्या था पूरा मामला, क्यों जो है मकान तोड़े जा रहे हैं, क्या है पूरी यहाँ की वजह मकान तोड़ने की, ये बताइए मुझे। सबसे पहले तो नाम बताइए, इसको छोड़ दो।
सर मेरा सर मेरा नाम बंटी है और खरकवाड़ा गांव में रहता हूँ मैं।
हम्म, हम्म,
<clears throat> हमें कोई नोटिस नहीं दिया गया, हमें कोई बताई नहीं गई और उसके बावजूद भी हमारा सारा आधे से ज़्यादा सामान दब चुका है।
हम्म,
हमारे बच्चे बाहर रोड पर बैठे हुए हैं और आपके सामने के सारे सामान पड़ा हुआ है हमारा।
हम्म।
हमारी लाइट काट दी गई, हमारे पा, पानी नहीं आ रहा हमारे घरों में। हम तीन दिन हो गए जमीन बाहर बैठे हुए हैं, घर से बाहर बैठे हुए हैं। हमारी कोई सुनवाई नहीं कर रहा हमारी।
तो क्या बोलकर जो है तोड़े गए हैं मकान?
कुछ नहीं, कुछ नहीं, कोई नोटिस नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई कोई कार्रवाई नहीं, कुछ नहीं।
कोई नोटिस मिला आपको क्या वह?
आए अंधाधुंध अपने आप तोड़ना शुरू कर दिया। लोगों के सामान दबे हुए हैं घर में, बर्तन तक दब चुके हैं उसमें। उन किसी की आदमी के किसी ने सामान कपड़ा लत्ता कुछ नहीं निकाल पाया, सारा सब कुछ दबा हुआ है उसमें अब भी।
देखिए, ना तो किसी को कोई नोटिस दिया गया, ना कोई जानकारी दी गई और आकर के जो है पूरे इलाके को जैसा कि बताया गया कि छावनी में तब्दील कर दिया गया और आकर के जो है बुलडोजर चलाने की कार्रवाई शुरू कर दी। क्या यहाँ जो डीडीए की जगह बताई जा रही है, कुछ ऐसी भी जानकारी मिली कि ये कोई केस चल रहा था, तीन हज़ार गज का कुछ मामला है, ये क्या है पूरा मामला, आखिर क्यों नोटिस नहीं दिया गया और अगर नहीं दिया गया तो क्यों मकान तोड़े गए, ये बताइए, पूरी जानकारी बताइए इलाके के बारे में।
ये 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 जो है, ये विवाद जो है कैपिटल लैंड और डीडीए का विवाद है। इस विवाद में नहीं तो किसी ने ये बताया यहाँ पब्लिक है। ये कॉलोनी सन 2001 से बसनी स्टार्ट हुई है, तो पुरानी वैसे 1980 के दशक में खरक गांव था, लेकिन धीरे धीरे लोग जो है कोई 2001, 2002, 2003 अपना आके बसते चले गए और ये कॉलोनी काफ़ी पुरानी है। हमें जब ये डीडीए के अफसर आए, जिस कंडेम के तहत ये कार्रवाई कर रहे हैं, 2018 में इन्होंने कहा कि कंडेम के केस में हमने ऑर्डर विद लॉ के साथ ऑर्डर है, लेकिन जब 2000 अट्ठाईस नौ दो हज़ार बाईस को हाई कोर्ट के अंदर रिट वो एप्लीकेशन दाखिल हुई है उसी कंडेम में, और उसकी डेट दो दो हज़ार तेईस की लगी है, छः महीने बाद की। तो लेटेस्ट ऑर्डर है नहीं, आप बैक ऑर्डर को कैसे फॉलो कर रहे हो? ना हमें कोई नोटिस, ना कोई इतला, सीधा आए बिल्कुल एकदम डंडे के जोर पे। तो जो भी कहानी और डिप्टी डायरेक्टर को हमने नोटिस की कॉपी भी दी, जो अट्ठाईस नौ को जो हियरिंग हुई थी हाई कोर्ट में, हियरिंग की कॉपी भी दी है। उस कॉपी को देख के वो आँख चुराते हुए भग गए। उन्होंने हमें केस नंबर भी नहीं बताया कौन से केस, केस नंबर एक है, चार केस नंबर हाई कोर्ट में नहीं है, एक केस नंबर है जो केस चल रहा है। तो जब आप 2018 के ऑर्डर को फॉलो कर रहे हो, जब 2022 में आदमी हियरिंग हो चुके हैं, मतलब अपियर हो चुके हैं कोर्ट में कि हम भी हैं साहब, हमें ये पता नहीं था कि इनका केस चल रहा, हमें कुछ नहीं पता इसके बारे में, ना किसी पब्लिक को पता था। हम लोग को जब पता लगा तो हम हाई कोर्ट में हेयर पेश हुए, तो हाई कोर्ट ने हमें डेट दी है, तो उस डेट तक तो जब जवाब मांगा जो भी है वो फॉर्मेलिटी तो पूरी करते, या हाई कोर्ट लेटेस्ट ऑर्डर दिया हो। अट्ठाईस नौ को हियरिंग थी इस केस में, इस केस नंबर में, उसमें कोई भी ऐसा लेटेस्ट ऑर्डर नहीं है।
मतलब ये कि जो ये मामला चल रहा था इसकी अभी कोई डेट थी लेकिन अभी उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई थी, सुनवाई से पहले ही जो है ये डेमोलेशन कर दिया गया।
हाँ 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 जी, अट्ठाईस नौ को सुनवाई, अट्ठाईस नौ को इसकी डेट थी हाई कोर्ट में, अट्ठाईस नौ को हाई कोर्ट में डेट थी, उसमें हम हम और हमारे जो आर डब्ल्यू ए वो अपेयर हुआ था, मतलब इस केस में अपेयर हुआ है। हमें तो आज तक पता नहीं था क्या केस चल रहा, जब हमें इसका पता लगा तो हम अपेयर हुए हैं। और आप डिटेल आप यहाँ देख लीजिए, डिटेल हाई कोर्ट की जो डिटेल है वो आपको दिखा रहे हैं। तो अब आप हमें ये पता नहीं था ना कि ये लोग ऐसा करेंगे, ये तो हमें हमने हमने सोचा ही नहीं था। एक केस चल रहा है, मान लीजिए 2018 में दिल्ली हाई कोर्ट ने आदेश दिया कि विद आप लोग के साथ जो है डेमोलेशन डेमोलेशन के हटाइए, लेकिन वहाँ पर उस केस में कहीं भी ये नहीं दिखाया गया कि ये कॉलोनी है मौजूद, कॉलोनी का इस केस में कहीं भी जिक्र नहीं है। हाई कोर्ट से जो भी जो भी दो पार्टियों ने लड़ा है, अंदर ही अंदर चुपचाप लड़ा है। पहली बात तो ये केस हाई कोर्ट से आता नहीं, सिविल सूट नीचे से आता है, पोजीशन जो भी कंपनी लेगी पोजीशन लेगी, पोजीशन नीचे से आता है। तो हाई कोर्ट से लड़ रहे हैं वो ठीक है, लेकिन ये तो बताया जाए यहाँ लोग भी है, तीसरा पक्ष कोई सुन ही नहीं रहा। हम तो तीसरा पक्ष हैं जो कि काफ़ी पुराने रह रहे हैं।
कितने साल से रह रहे हो और ये किस किन लोगों से जो है जगह आपने खरीदी, बसाया किसने ये जो गांव?
ये ये जगह जो है ये पुराने टाइम का गांव बसा हुआ है, कोई आज का भी नहीं है। ये जो है 1907 के टाइम के पुराने बुजुर्ग लोग रहते थे और थोड़ा बहुत जैसा भी था, पाँच दस आदमी बीस आदमी जो रहते थे, धीरे धीरे लोग आते चले गए, ऐसे ही बसता चला गया। तो इसमें तो कोई वो है नहीं कि किसने, पुराना मौजूदा गांव था ये, खरक रेवाड़ा पुराना रिकॉर्ड का गांव है, कोई ये है नहीं कि पुराना मौजूदा था उसके बाद जैसे जैसे लोग आते गए अपने बसते चले गए, कोई किसी के ज़रिए कोई किसी के ज़रिए। लेकिन हाँ जी हाँ, मुस्लिम आबादी ज़्यादा है, इसीलिए मुस्लिम मेन टारगेट मुस्लिम आबादी का है कि यहाँ पर मुसलमान रहते हैं और उसके ज़रिए जो भी टारगेट दो दिन बाद होना वो एक दिन पहले हो जाता है, वो आबादी को पहले टारगेट किया जा रहा है।
बताया जा रहा है मुस्लिम आबादी ज़्यादा है, इस वजह से जो है इसको ये
ये मेन जो क्लू है ये है। और जो डीडीए के अफसर यहाँ आए थे, एक ताजुब की बात है, हमारे स्थानीय विधायक भी आए थे, उन्होंने सब कुछ दिखाया।
विधायक का नाम?
विधायक का नाम करतार सिंह तंवर है, वो आए भी थे, उन्होंने भी कहा कि भाई ऐसी ऐसी बात है, ऑर्डर की कॉपी भी दी है। डिप्टी डायरेक्टर डीडीए के आए थे और एसीपी पीछे को हट गए थे, एसीपी ने बात ही नहीं सुनी। डिप्टी डायरेक्टर अगर डिप्टी डायरेक्टर कम से कम हमें नहीं दिखाया, स्थानीय विधायक को तो दिखाते, स्थानीय विधायक को भी नोटिस नहीं दिखाया। आप किस केस नंबर पर आए हो, केस नंबर तो बताइए। वो कह रहे हैं हम कंडेम, हमारे हाई कोर्ट में कंडेम की कार्रवाई चल रही है अफसरों के ऊपर, उस कंडेम में हम भी खड़े हैं। जब पक्ष मौजूद है, पक्ष को सुने बगैर मौजूदा दौर में आप कैसे कार्रवाई कर सकते हो? ये तो हमें ऐसा लगता है जब ताकत और बल का इस्तेमाल हुआ है इसमें। ताकत बल और सियासत।
देखिए, बहुत उलझा हुआ ये मामला है, जिस तरीके से यहाँ पर डेमोलेशन किया गया है और तमाम लोगों के जो है यहाँ पर घर तोड़ दिए गए हैं, महिलाएं भी मौजूद हैं। बताया जा रहा है कि यहाँ पर मुस्लिम आबादी ज़्यादा होने की वजह से जो है मकान तोड़े गए हैं। आपका क्या नाम है और क्या किस तरीके से देख रहे हैं इस कार्रवाई को?
सर, मेरा नाम तो सीमा शर्मा है। हम 2006 से पहले के यहाँ पे रह रहे हैं और हमें ना बताया गया है कि ये तोड़फोड़ होएगी। हमने कुछ भी नहीं निकाला, हमारे बच्चों के डॉक्यूमेंट्स सब कुछ हमारा इसी मकान में दबा हुआ है। हम तो यही मांग कर रहे हैं कि हमें कैसे ना कैसे करके न्याय दिलाया जाए।
आप भी यहीं रहती हैं?
जी।
आपका भी तोड़ दिया गया? तो कोई नोटिस वगैरह, कोई जानकारी कुछ तो दी होगी?
जी। नहीं, कुछ भी नहीं दिया था, कुछ भी नहीं हुआ था।
कि यहाँ मिले जुले लोग हैं, मुस्लिम समाज से भी हैं, हिंदू समाज से भी हैं, दोनों की आबादी यहाँ पर जो है मिली जुली है। लेकिन कहा यही जा रहा है कि ये मुस्लिम अक्सरियत जो है यहाँ पर ज़्यादा रहती है, इसलिए जो है यहाँ मकानों को निशाना बनाया गया है। आप कुछ कोर्ट की मुझे बात बता रहे थे, कुछ दिखा रहे थे आप जरा मुझे।
मेरे पास जो हम लोग जिस कोर्ट में अपीयर हुए हैं उसकी ये ऑर्डर कॉपी है।
हाँ,
आप अगर देख सकते हैं तो सर एक सेकेंड मैं आपको दिखा रहा हूँ।
हम्म,
ये इसका फर्स्ट पेज है,
हम्म,
इसकी सेकंड कॉपी है और ये लास्ट पेज है जिसमें ये नेक्स्ट डेट दिखा हुआ है तेरह तीन दो हज़ार तेईस।
हम्म, हम्म। तो अब बताया जा रहा है कि मतलब दिवाली के बाद का बोल करके गए थे, दिवाली के बाद आएंगे।
हाँ, बोले तो हैं कि हम दीपावली के बाद भी फिर आएंगे। हम लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट करी क्योंकि हम लोगों का त्यौहार था दीपावली का, हम लोगों ने रिक्वेस्ट करा जो भी है कि कम से कम हम लोगों को त्यौहार तो मनाने दो, लेकिन नहीं सुना उन्होंने, ना हमारी बात ना विधायक जी की बात। और जितनी यहाँ पब्लिक थी रोके लेकिन नहीं माने। और हमने ये नोटिस दिखाया था कि ये देखो ऑर्डर है, लेकिन इस, इस नोटिस को इग्नोर किया और उन्होंने ना अपने ऑर्डर की कॉपी दिखाई कि इस ऑर्डर के व्याप में तोड़ रहे हैं, उन्होंने कुछ नहीं दिखाया।
ठीक है। हाँ, क्या बोल रहे थे आप?
सर जैसे कि मान लीजिए कि अगर एक परसेंट अगर ऑर्डर भी थे कोर्ट से तो कम से कम हम लोगों को इतना तो मौका दिया जाता या हमें दो दिन पहले ही बोला जाता या दो दिन त्यौहार के बाद हमें एक्शन से बोल के जाते कि दो दिन का आपका त्यौहार का टाइम दिया जा रहा है और उसमें आप चाहे त्यौहार मना लीजिए चाहे अपना सामान निकाल लीजिए, तो कम से कम हमें इतना मौका तो मिलता। सर हम अपने बच्चों को अगर कहीं झुग्गी झोपड़ी भी डालेंगे तो अब सामान तो अपना ले जाके अपने बच्चों को खिला सकते हैं।
अब सगर सर हमारा जैसे सामान दबा हुआ है, बच्चे हमारे कहीं हैं, सामान हमारा रोडों पे पड़ा हुआ है, हम कहीं पड़े हुए हैं। अगर हमारा सामान होता तो तिरपाल लेके हम दस, बीस, पचास, सौ, दो सौ रुपये की कम से कम बर्तनों में अपने बच्चों को खाना तो खिला सकते थे आप लोगों से, जैसे मांग के, ठीक है।
बर्तन भी दाब दिए हमारे।
अब अगर हम कहीं रेंज पे लेते, कहीं झुग्गी झोपड़ी डालते तो हम सर बर्तन खरीदेंगे अपने खाने बनाने के, या मतलब रेंज देंगे, या क्या करेंगे आप बताइए। तो इतना भी मौका नहीं दिया गया। हमारी कलाम पाके उसमें दाबी गई, बेचारों के किसी का पूजा का घर है, हमें एक गिलास तक नहीं निकाला गया। इतना हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहे थे, पैरों में पड़े हुए थे, लेकिन हमारी किसी ने नहीं सुनी। तो उसमें सर कम से कम इतना तो सबका ही त्योहार होता है। मान लीजिए हिंदू हैं, अब यहाँ हिंदू कम है, मुस्लिम ज़्यादा हैं, तो मुस्लिम को टारगेट करा गया, उसके साथ साथ हिंदू भी तो बेचारे पिसे हैं, हिंदुओं के साथ भी तो अन्याय हुआ हुआ है।
देखिए दिवाली का त्यौहार है, अभी भी त्यौहार चल रहे हैं, आज आज भी त्यौहार है, कैसे मनाई आपने दिवाली?
जी सर, हमारी काली रात, हमारी काली दीपावली हुई है, हमारा
कुछ नहीं किया हमने। हमने
घर की लाइटें कट गई
उजाला नहीं हुआ है।
कोई दीपावली नहीं, हमारे लाइट भी नहीं है।
घर में लाइट तक नहीं है हमारे यहाँ।
तो क्या अपील करना चाह रही हैं सरकार से? एक मिनट बोलने दीजिए।
सरकार से।
हाँ।
सरकार से हम चाहते हैं कि हमारा घर बचा लें, अब ना तोड़ने दें, हमें न्याय चाहिए।
हमें न्याय चाहिए हमें।
हम्म। बच्चे किस तरीके से दहशत में हैं?
सर बच्चे तो हमारे
बच्चे अचानक से आकर वो बुलडोज़र चलाने लगे। हम अपने घरों में लेटे थे छोटे छोटे बच्चों को लेकर कुछ भी नहीं हटा पाए हैं। बच्चे स्कूल से आते ही ना खाना खा पाए, ना कुछ भी नहीं। बेरहमी से हमारे सामान सारे फेंके पड़े हुए हैं।
ये आप ही का मकान है।
हाँ सारे सामान इसी में ऐसे फेंके गए कि जैसे कुछ बर्तनों बर्तनों का कुछ पता ही नहीं है कि हम अपने बच्चों को कुछ बना खिला दें।
देखिए, देश का जो है सबसे बड़ा त्यौहार सबने दिवाली यहाँ बनाई है, दिवाली का त्यौहार। और एक दूसरी तस्वीर जो आप तमाम नेशनल चैनलों पर देख रहे होंगे, वहीं मैं आपको ये दूसरी तस्वीर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि किस तरीके से यहाँ लोगों ने दिवाली अपनी मनाई है। सामान सबका जो है मलबे के अंदर दबा दिया गया है, महिलाएं यहाँ पर जो है रो रही हैं, बच्चे दहशत में हैं। और भी तस्वीरें मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा और जो पूरा मामला है यहाँ का, जो पूरा मामला है वो भी मैं समझने की कोशिश करूँगा कि आखिर ये जो डेमोलेशन की गई है किस आधार पर की गई है, अगर कोर्ट के ऑर्डर हैं तो वो क्यों नहीं दिखाए गए। मैं आपको ये बता दूं, जिस तरीके से दिल्ली विधानसभा है, ये छतरपुर विधानसभा के अंडर में ये जो है इलाका आता है, खड़क गांव इसको बोलते हैं और कई सौ साल पुराना ये गांव है। लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि मुस्लिम आबादी जो है वो ज़्यादा है, इसलिए इसको जो है निशाना बनाया जा रहा है। जिस तरीके से डेमोलेशन की वीडियोस थी, जो यहाँ पर बुलडोज़र चलाया गया था, उसकी धीरे-धीरे वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। धीरे-धीरे <clears throat> आज मैं इसी खबर पर यहाँ पहुँचा हूँ कि आखिर जो डेमोलेशन किया गया है वो किस आधार पर किया गया है। ये देखिए आप किस तरीके से सारी महिलाएं यहाँ पर हैं। क्या कोई नोटिस वगैरह कोई जानकारी मिली थी आपको?
कोई ना मिला भाई, जानकारी कुछ भी नहीं मिली।
हाँ हाँ,
हमारा ऐसी तोड़ दिया खामा खाई गरीब आदमी है हम तो लिया है कैसे मेहनत से बनाया है हमने, हैं, बाहर कमा कमा के लेबरदारी दिहाड़ी मजदूरी करके ये तो तुड़वाया गया है, साजिश है मेवा की इसमें बीच में कैसे नहीं बुलडोजर।
कुछ नोटिस वोटिस नहीं था उनके पास पुलिस वालों के पास। ये तो ज़बरदस्ती तोड़ के तोड़वाया गया है ये। हमें बीच में कहीं बुलडोजर नहीं चलता।
किसने तुड़वाया है? किसने
अब पता नहीं भाई, अब नाम तो किसी का जाने नहीं है,
अब वही तो है कि एक दबंग लोग हैं वही तोड़वाएँगे।
ए, एक बोल बोलने दो। कौन कौन दबन लोग?
नाम तो नहीं है भैया।
दबंग हैं नाम क्या ले, लेना है। वो दबंग लोग हैं वही तोड़वाएँगे और कौन करवाए? गरीब आदमी को ही सता सकते हैं।
देखिए कोई नोटिस नहीं, कोई जानकारी नहीं, और इलाके को जिस तरीके से यहाँ छावनी में बदल दिया गया था और लगातार यहाँ मकान तोड़ दिए गए, सामान भी जो है वो मकानों के घरों में है। यहाँ पर ये महि, महिला भी जो है बोल रही है कि हमने काफ़ी मीडिया वालों को फ़ोन करा।
वाले तो पैसे मांग रहे हैं।
हाँ बताइए क्या, क्या कहा गया फिर
फ़ोन किया तो उन लोगों ने, किसी ने मुझसे कहा कि मीडिया वाले तो पैसे मांग रहे हैं। फिर एक और किसी ने कॉल की कि उन्होंने कहा कि यहाँ से मेल भेजिए, मेल भेजिए जब आएंगे हम, अभी नहीं आ रहे हम, ये बोला मीडिया वालों ने।
कि ईमेल ईमेल भेजिए आप यहाँ की।
हाँ नहीं, फिर ये नहीं मुझे पता है, क्योंकि हम तो रोने चिल्लाने में ही लगे थे कि हमारा सामान पड़ा है।
और सर हमने जब यूट्यूब पर न्यूज़ वालों को फ़ोन करा तो वो कहते हैं हमें दस हज़ार चाहिए, वो कोई कहता है हमें बीस हज़ार चाहिए।
हाँ देखो मैंने भी ऐसा ही सुना सर। हाँ
ये यूट्यूबर वाले यूट्यूब से भी कमाते हैं, हम गरीबों का खून चूस के भी कमाना चाहते हैं। हम लोग बेघर हो गए और एक न्यूज़ वाला नहीं आया, तो क्या फ़ायदा है इन यूट्यूबर को पैसे देने का गवर्नमेंट का, जब ये यूट्यूब से भी कमाते हैं और हमसे भी कमाना चाहते हैं। क्यों हम इनको फिर लाइक करें, फॉलो करें? इन्होंने सीधा गुंडागर्दी मचा रखी है।
कौन से चैनल को किया था आपने, किन किन रिपोर्टर को किया था?
हमने यूट्यूब पर में दिल्ली में जितने चलते हैं, हमने दस पाँच जगह फ़ोन करे हैं, वो कहते हैं दस हज़ार दो, कोई कहता है बीस हज़ार दो, हमारे पास टाइम नहीं है।
हाँ यूट्यूबर, हाँ तब आएंगे, हमारे पास टाइम नहीं है।
हम लोग उजड़ गए हैं, अब अभी भी उनके पास टाइम नहीं है।
हाँ
तो सर ये आपका हक बनता है कि आप इस न्यूज़, इस घरों को फैलाएं, हर जगह दिखाएं कि हम गरीबों की कोई मदद कर सके, नहीं तो हम कहाँ जाएंगे।
कहाँ जाए, सर्दी का टाइम है,
हमारे करतार सिंह तंवर जी आए थे, उन्होंने भी जो नोटिस लेके आए थे, जो बुलडोजर लेके आए थे, उनसे उन्होंने बोला हमें नोटिस दिखाओ, उन्होंने साफ मना कर दिया नोटिस दिखाने को। जब वो उसने इतने बड़े अधिकारी की बात नहीं सुनी तो वो बुलडोजर वाला हम गरीबों की क्या बात सुनेगा।
हम गरीबों की क्या सुनेंगे।
वो आया सीधा घरों में, हमने कहा हमें सामान निकालने दो, हमारा सामान दब गया, बेड दब गया, यहाँ तक कि आप देखो इधर दिखाओ, दिखाओ तो सही, हमारे रजाई गद्दे तक उन्होंने ऐसी तैसी कर दी। हम कहाँ सोएं और कहाँ जाएं? अब हमें इस सरकार से जवाब चाहिए। अब मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकता। अब ना मेरे पास छत रही, और हम यहाँ दस पंद्रह साल से रह रहे थे, जब ये सरकार सो रही थी ये,
हाँ हाँ जिस जिसको आपने बताया किस किसको किया था आपने?
दरअसल ये जो गाँव था सर ये सर ये मैं आपको सर मैं आपको बताऊँ जितने न्यूज़ चैनल वाले हैं हमने कॉल किया सर उन्होंने रिसीव किया कोई सर उन्होंने कोई रिप्लाई सर ये आपको दिखा एन डी टी वी है न्यूज़ है इंडिया टीवी है और सर ये आपका आज तक है।
कौन कौन से चैनल थे? हट जाए।
इनको सबको कॉल किया सर उसके बाद कोई इनका रिप्लाई नहीं आया कि हम इसे न्यूज़ के माध्यम से हम लोगों को जागरूक कर सके हम बता सके कि हमारे साथ अत्याचार हो रहा है और डेमोलेशन वगैरह जो की जाए की गई है विदाउट नोटिस की गई है सर। और सर जो भी है अभी हमें भय है कि सर सत्ताईस अट्ठाईस तारीख के बाद भी हमारे साथ ये कार्रवाई की जा सकती है।
देखिए मैं यहाँ उसी इलाके में ग्राउंड ज़ीरो पर पहुँचा हुआ हूँ जो अभी हमने तस्वीर आपको दिखाई थी। किस तरीके से तोड़े गए, क्या डर है, कैसा माहौल है यहाँ का, ये बताइए।
अभी तो बहुत खौफनाक माहौल चल रहा है। सबके दिल में ये डर बना हुआ है कि हमारा घर रहेगा कि नहीं, तो हम इस खौफ में कब तक जिए, ये हमें जानना है। हमारा घर हम रह रहे हैं, यहाँ लोग चिड़िया को दाना खिलाने जा रहे हैं, हम फिर भी तो इंसान हैं, तो हमारे लिए कोई कुछ नहीं करता।
नहीं तो कोई वजह तो बताई होगी क्यों तोड़ रहे हैं, क्या कोई नोटिस?
कोई वजह नहीं बताई, बस ऐसी कोई नोटिस पता नहीं, आए और तोड़ के चले गए। और सरकारी काम वैसे भी सबके सामने की जाती है, यहाँ नोटिस कब आया कब नहीं कुछ पता नहीं चला, बस आके तोड़ के चले गए।
हाँ बताइए कि किस तरीके से आप बच्चे डर रहे हैं क्या?
कुछ नहीं, बहुत डर है, जैसा तो देखो कितनी बुरी हालत है, कुछ नहीं बचा, सामान नहीं बचा, कुछ नहीं बचा, बिल्कुल भी, बिल्कुल बाहर से निकाल निकाल के दूसरों के घर में बंद कर करके बाहर से ताला लगा दिया। किसी ने नहीं सुनी, बहुत कोशिश करी, किसी ने कोई पैरवाई नहीं करी, बिल्कुल भी। सामान भी निकाल निकाल के।
देखिए यहाँ पर सामान भी जो है लोग निकाल के ले गए हैं, क्या क्या कह रही हैं बताइए अम्मा।
चोरी से सामान है निकाल निकाल के ले गए।
कौन ले गए सामान?
बोलन भी ना दिए, घर में मूंद दिए, बड़बड़ के नहीं कुंडी लगा लगा के घर में मूंद दिए। सारे इनके घर में काई के फ़ोन ले गए, सोने चांदी ले गए, किसी की अलमारी तोड़ दी, किसी की संदूक तोड़ दी, कुछ भी ना छोड़ी उनने जिनने घर फोड़े हैं। और ज़बरदस्ती और करें, घर में मूंद दिए सब ले जा ले जाके धक्का मार मार के नहीं। और दो तीन लड़की ने तो पुलिस में और बिठा के ले गए गाड़ी में, और मारो और कूटो, मारण को भगे।
मार और
जिन्होंने विरोध किया उनको साथ।
हाँ हाँ, पुलिस वाले गए ले। हाँ मैडम वो चक्कर।
पुलिस वाले खुद थे, यहीं खड़े थे, पुलिस वालों ने कुछ नहीं करा। पुलिस वाले और उल्टा पब्लिक को और मार रही, उनको सामान लेके जगह पब्लिक को मार रही थी। और पब्लिक की कुंडी लगा लगा के बंद कर दिए जेल जेल के कुंडियों को, और न सामान निकालने दिया कुछ और न कुछ, और कोई कुछ नहीं किसी की सुन रहा था, कोई भी नहीं सुन रहा था किसी की, की सुन नहीं चल।
हाँ क्या आप क्या कहना चाह रहे हैं?
हाँ।
हमारा कहना यह है कि तोड़ दिया लोग, सब घर उजार रहा है लोग, कम से कम अब से भी तो रोके इसको लोग। क्यों तोड़ रहे हैं? कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, कोई कुछ नहीं है, कुछ ना खबर भी नहीं आता है यहाँ। अपने आप आए और तोड़ ताड़ के चल गए। जो मना करे उसको मार पीट करके घर में बंद कर, बच्चों को औरतों को सबको मार करके घर में बंद करे। किसी का सामान भी सब खत्म हो गया, नहीं मिल रहा है जी, कुछ नहीं है। कौन से कम ये सरकार से कहना है, चाहे जो भी आपका कंप्लेन करना है कि हमारा मतलब ये बन है, रह है, घर बसे, हम लोग हम लोग को बाप दादा यहाँ गुजर गए, सब इतने इतने लोग हैं, कहाँ जाएं, किसके पास जाएं?
ये इलाका छतरपुर विधानसभा के अंदर में आता है और खड़क गांव है ये।
ये गांव जो है अंग्रेज़ों के वक्त का बताया जा रहा है। लोग यहाँ 20-20, 25-25, 50-50 सालों से जो है यहाँ पर रह रहे हैं और झुग्गियाँ नहीं है यहाँ पर। यहाँ लोगों के अपने पक्के मकान बने हुए हैं। लोगों ने पैसा दे करके यहाँ पर अपनी जो है जगह ख़रीदी है, ज़मीन खरीदी है और उसके बाद जो है यहाँ पर लोगों ने अपने मकान बनाए हैं। लेकिन अब ये सरकार से और पुलिस प्रशासन से और डीडीए से, तमाम अधिकारियों से और तमाम सरकारों से ये अपील कर रहे हैं और सवाल कर रहे हैं कि हमारे मकानों को, हमारे घरों को क्यों उजाड़ा जा रहा है। क्या इनके मकान अब बचेंगे या नहीं बचेंगे, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन आप हमारी इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दिल्ली से न्यूज़ मैक्स के लिए मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी।